Hello traders, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों मैं दो ई एम ए यूज़ करता हूँ, एक है टू हंड्रेड ई एम ए, एक है ट्वेंटी फाइव ई एम ए। ये दो ई एम ए यूज़ करता हूँ। उसके साथ साथ मैं अपने एनालिसिस को थोड़ा स्ट्रॉन्ग करने के लिए R S I, M A C D and matrix series तीनों इस्तेमाल करता हूँ। अब मैं पिछली बार जो एनालिसिस दिया था Canara Bank पे टेंथ जुलाई पे कि स्टॉक के अंदर अभी स्टॉक एक चैनल में चल रहा है। स्टॉक चैनल में चलते हुए हम लोगों को प्रीवियस ब्रेकआउट्स पे सपोर्ट दे रहा है। जो ब्रेकआउट लेवल यहाँ पे 109 था, क्या था 109, मैं आपको मार्क करके भी बताता हूँ, 109 यहाँ पे था, ठीक है। मैं क्या बताया, 115 से लेके 108 के इन बिटवीन स्टॉक कहीं पर भी एंट्री दे रहा है, आप एंट्री ले सकते हैं। जब तक 25 EMA के नीचे रहेगा हम लोगों को डाउनफॉल देखने को मिलेगा, जो डाउनफॉल आइदर 200 EMA तक तो जाएगा, वरना अपने 109 पे जाके ऊपर जाएगा। तो टारगेट हम लोग क्या रखेंगे, 122, 128, 136। ये था मेरा प्रीवियस एनालिसिस। अब नया एनालिसिस क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस एनालिसिस तो अकॉर्डिंग टू प्रीवियस कैंडल्स हुआ, अभी प्रेजेंट कैंडल्स के अकॉर्डिंग मार्केट में अभी हम लोग जो कर रहे हैं वो ये एक दूसरा एनालिसिस है दोस्तों। अभी यहाँ पे अगर आप देखेंगे लूज कैंडल फॉर्मेशन है, स्टॉक बॉटम फिशिंग नहीं हुआ है, इसका मतलब स्टॉक और एक बार सोल्ड होके बॉट होना चाहता है। और तीसरा मैट्रिक्स सीरीज काफ़ी समय से माइनस टू टेन से लेके माइनस वन ट्वेल्व से लेके माइनस फिफ्टी इन बिटवीन इन लोगों के ही चल रहा है। अगर ये नीचे आया तो सब बायर इसको खा लेंगे, टोटली खा लेंगे इसको। इसका मतलब एंट्री लेते ही जाएंगे, क्योंकि ये इस लेवल पे देखने को मिला तो खरीद लेंगे। तो स्टॉक क्या कर रहा है, बाइंग देते हुए इम्प्रॉपर सेलिंग में फिर से बाइंग देना चाह रहा है। आइदर अगर ऐसे नहीं भी हुआ, अगर ऐसे नहीं भी हुआ तो 25 EMA के साथ साथ 200 EMA के नीचे कहीं पर भी कैंडल ब्रेक किया तो हम लोगों को एवरेज मिलेगा। एवरेज प्राइस कहाँ पे रहेगा हमारा, एवरेज प्राइस यहाँ पे रहेगा, जो रहेगा 78 से 88 के इन बिटवीन रहेगा। तो मैं तो एवरेज देख नहीं रहा हूँ, मैं डायरेक्ट फिर 200 EMA से ही ऊपर की तरफ रिजेक्शन पे रिवर्सल देख रहा हूँ रिट्रेसमेंट के बाद। तो अभी स्टॉक में क्या है, स्टॉक में यहाँ पे एक ब्रेकआउट दिया है। जब तक स्टॉक 108 का लेवल ब्रेक नहीं करता Canara Bank, स्टॉक के अंदर फॉल नहीं आएगा दोस्तों, नहीं आएगा। एंड ये लेवल ब्रेक नहीं कर रहा है, इसका मतलब आपको आपके टारगेट स्टॉक के अंदर देखने को मिलेंगे। तो मेरा सजेशन आपसे बस इतना रहेगा कि मार्केट में पोजीशन को होल्ड करो, ठीक है, ये मेरा प्रिडिक्शन है, होल्ड करो। एंड ये लेवल्स पे जैसे मैं एनालिसिस दे रहा हूँ वैसे हो रहा है नहीं हो रहा है आप देखो। अगर आप फ्रेश बाइंग भी नहीं करना चाहते तो आप पेपर ट्रेडिंग भी करके देखो और वॉच लिस्ट में लगा के भी देखो कि हमारे एनालिसिस के अकॉर्डिंग स्टॉक चल रहा है नहीं चल रहा है दोस्तों। यही था मेरा एनालिसिस Canara Bank पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.